Neetu Singh ma'am, अब ये बड़ी एक ऐसी सिचुएशन है जो वाकई में हम किस ओर ले जाना चाहते हैं एजुकेशन को या एजुकेशनल एडवर्टीजमेंट को, ये एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा उठता है। अभी जो गाइडलाइंस आज की आ रही हैं वो एडवर्टाइजर्स को ये भी रिस्ट्रिक्ट कर रही हैं कि भाई आप बच्चों पर ऐसा दबाव मत बनाइए कि आपको खाना पीना छोड़ देना है, आपको 18-18 घंटे काम करना है। देखो इन इस बच्चे ने तो 18 घंटे पढ़ाई करी तब जाकर ये आया आगे, इसने तो खाना छोड़ दिया था, इनकी मेहनत को सलाम है। तो जब हम कहते हैं इनकी मेहनत को सलाम है तो ऐसा लगता है कि जो बच्चा 20 घंटे, 18 घंटे, 16 घंटे नहीं पढ़ेगा वो नहीं पाएगा। तरह के मिसलीडिंग आप कह सकते हैं इनको, क्योंकि ये बच्चों के मानसिक अवस्था के लिए अनहेल्दी हैं। ये ये किसी को समझ में आ रहा है, शायद समाज के कुछ लोगों को समझ में आ रहा है, लेकिन क्या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को ये समझ में आ रहा है मैम कि एडवर्टीजमेंट के चक्कर में वो बच्चों की मानसिक सेहत से, उनकी मानसिक अवस्था से खिलवाड़ कर रहे हैं?
सर ये बहुत ज़रूरी था आना, बहुत पहले ही आ जाना चाहिए था। मैं आपको एक एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे नीट वगैरह के जब रिजल्ट्स आएंगे आप देखिएगा, डिफरेंट इंस्टीट्यूट्स एक से लेकर दस तक के जो Toppers होते हैं वो आप चार इंस्टीट्यूट का देखिए जो टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट्स हैं नीट और आईआईटी वगैरह में, वो सब में वही Toppers दिखेंगे आपको। आपको मैं बता रही हूँ बहुत ही मोरल डिग्रेडेशन हुआ है इस क्षेत्र का। क्योंकि किसी एक इंस्टीट्यूट से पढ़े हैं, क्योंकि हमारे पास सेकंड रैंकर है, फर्स्ट रैंकर नहीं है, तो फर्स्ट रैंकर को खरीदा जाता है। अब ये जो बच्चे आज एक लेवल पे आके बिक रहे हैं, कल वो जो समाज में आएंगे और एक प्रतिष्ठित नौकरी उनके पास होगी, तो सर वही सेम काम वो वहां भी करेंगे, क्योंकि वो उन्होंने इजी मनी देख लिया है। एक जगह से पढ़े हैं, चार जगह से वो पैसे कमा रहे हैं। पहली बात तो ये है कि बच्चों का मॉरल डिग्रेडेशन होता है। दूसरी बात है सर, ये जो टॉपर फर्स्ट रैंकर है, अगर उसको फिर से एग्जाम दिया जाए तो हो सकता है सेकंड बार में वो फर्स्ट रैंकर नहीं रहेगा। ये कई बार ऐसा होता है कि ठीक है बच्चा का सिलेक्शन तो होगा, लेकिन जो Toppers होते हैं जरूरी नहीं कि अगले बार एग्जाम देके वही टॉपर बनेंगे, लेकिन इनको दिखा दिखा के जो बाकी बच्चों का मेंटल हैरासमेंट होता है, वो बाकी बच्चे अपने आप को ये फील करते हैं कि हम समाज में किसी के लायक नहीं है, किसी काम के लायक नहीं है। सर 95% स्कोर नहीं कर पाएंगे ये सोच के एक लड़की ने सुसाइड कर लिया, एक बच्ची ने, टेंथ स्टैंडर्ड की बच्ची ने सुसाइड कर लिया। तो ये बच्चों पर बहुत मेंटल प्रेशर भी डालता है। मेरा कहना है कि संस्थान अपने एडवर्टीजमेंट्स करे, कितना परसेंट रिजल्ट दे रहा है इस पर करे।
हम्म
Toppers को खरीदने के बदले में 100 बच्चे पढ़ाया है तो अगर आपने 100 बच्चे में 50% रिजल्ट दिया है वो भी बहुत अच्छा है। वो परसेंटेज पे अपना रिजल्ट घोषित करें, क्योंकि सर हजारों बच्चों को पढ़ा, चंद रिजल्ट सिर्फ वन से टेंथ रैंकर आप खरीद के दिखा रहे हैं, ये संस्थान अपने साथ साथ बच्चों पेरेंट्स का, उन सब का मॉरल डिग्रेडेशन कर रहे हैं।
एब्सोल्युटली।